आज के वीडियो में मैं आपको एक से लेकर एक हज़ार तक रोमन संख्याएँ लिखने का सबसे आसान तरीका बताऊँगा, जिससे कि जो है आप एक से लेकर और एक हज़ार के बीच की रोमन संख्याएँ कोई भी आपके सामने आ जाए और आप बहुत ही कम समय में उसको क्या करते हैं, लिख सकते हैं। तो उसके लिए क्या है, आपको कुछ जो है रोमन संख्याएँ मैं यहाँ पर बताऊँगा, जहाँ पर जो है रोमन संख्याएँ क्या होती हैं, बदलती हैं। तो उन रोमन संख्याओं को अगर आप याद कर लेते हैं तो आप आसानी से एक से लेकर एक हज़ार तक की जो है रोमन संख्याएँ जो है लिख सकते हैं। तो पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए। सबसे पहले मैं आपको कुछ संख्याएँ बताता हूँ, जैसे कि रोमन संख्याएँ जहाँ जहाँ पर बदलती हैं उन रोमन संख्याओं को आप याद कर लीजिए। जैसे कि रोमन संख्याएँ आपकी बदलती हैं, जैसे कि सबसे पहले आपको एक से लेकर नौ तक रोमन संख्याएँ तो आनी ही चाहिए। तो जैसे एक को जो है इधर हम एक लिखते हैं, इधर रोमन संख्या में इसको क्या लिखते हैं, इस तरीके से लिखते हैं। तो एक से लेकर दस तक जो है हम इस तरीके से लिख लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं मैंने एक से लेकर जो है दस तक जो है रोमन संख्याएँ क्या है लिख दी हैं। जैसे एक को हम एक डंडे से जो है रिप्रेजेंट करते हैं, इसी तरीके से जो है हम एक से लेकर दस तक जो है हमने रोमन संख्याएँ यहाँ पर लिख दी हैं। अब आपको याद करना होगा जहाँ पर जो है रोमन संख्याएँ क्या होती हैं, बदलती हैं। एक तो आपको एक से लेकर दस तक संख्याएँ याद होना चाहिए। अब जो मैं संख्याएँ लिख रहा हूँ आपको वो संख्याएँ याद रखनी है। जैसे कि जो रोमन संख्याएँ बदलती हैं वो कहाँ से बदलना शुरू होती हैं, जैसे कि चालीस, चालीस को हम लिखते हैं एक्स एल, ये आपको पता होना चाहिए। इसी तरीके से पचास, पचास को केवल एल लिखा जाता है। उसी तरीके से नब्बे, नब्बे आपको पता होना चाहिए, नब्बे को रोमन संख्या में एक्स सी लिखा जाता है और सौ को जो है, सौ को लिखा जाता है केवल सी। उसी तरीके से अब जाके बदलेगी हमारी रोमन संख्या चार सौ पर। चार सौ को जो लिखा जाता है सी डी, सी डी चार सौ लिखा जाता है। उसके बाद में पाँच सौ आपको पता होना चाहिए, पाँच सौ को लिखते हैं केवल डी। इसी तरीके से जो है हमारा नौ सौ पर बदलती है रोमन संख्या, रोमन संख्या को नौ सौ में लिखते हैं सी एम और पूरे एक हज़ार को लिखा जाता है रोमन संख्या में केवल और केवल एम से। तो इन संख्याओं को जो है आपको याद कर लेना है। और अब जो है आप एक से लेकर एक हज़ार के बीच की रोमन संख्याएं कोई भी हो वो आप बहुत ही कम समय में लिख पाएंगे, बहुत ही आसानी से क्या करेंगे, लिख सकते हैं आप। तो यहाँ पर हम कुछ संख्याएं ले लेते हैं, जैसे कि हम आपसे कहें उनचास, तो उनचास कैसे लिखेंगे, ये रहा उनचास। उनचास को तो अब आपको पता होना चाहिए कि जैसे कि चालीस है तो चालीस को कैसे लिखते हैं, एक्स और एल, और नौ को आपको पता है नौ कैसे लिखा जाता है, ये आई और एक्स, ये कितना हो गया, उनचास हो गया। इसी तरीके से अगर आपको ये नहीं पता होता कि चालीस कैसे लिखते हैं एक्स एल, तो आप जानते हो कि दस से क्या है, दस को एक्स से लिखते हैं। अगर आपको चालीस ना पता होता कि चालीस को एक्स से लिखते हैं तो आप चालीस को किस तरह से लिखते हैं, चार बार एक्स लिखते हैं, जो कि क्या है, ये क्या है, गलत है, ये गलत है। चालीस आपका होता है एक्स एल, उसके बाद में नौ लिखेंगे आई एक्स, तो ये हो गया उनचास। इस तरीके से कोई भी संख्या आप ले सकते हैं। इस तरीके से उनसठ अगर ले लें उनसठ, तो आपको पता है उनसठ किस तरीके से लिखेंगे। जब तक आपको ये नहीं पता होगा कि पचास को कैसे लिखते हैं यल से, तो पचास क्या हो गया, यल हो गया हमारा ये पचास, और नौ के लिए क्या क्या लिखेंगे, आई और एक्स लिखेंगे, ये आपका क्या हो गया, उनसठ हो गया।
इसी तरीके से आप कोई भी संख्या जैसे कि कहाँ पर बदलती है, पचास के बाद की ये हो गई, नब्बे के ऊपर की कोई संख्या लिखेंगे, जैसे हम लिख लेते हैं पचानवे, जैसे कि पचानवे अगर हमें लिखना हो तो हम कैसे लिखेंगे, जब हमें नब्बे पता होगा, नब्बे हम कैसे लिखते हैं, एक्स और सी से नब्बे लिखा जाता है, और पाँच के लिए तो आप जानते हैं ये फाइव होता है, वी लिखी जाती है पाँच के लिए, तो ये क्या हो गया, ये पचानवे हो गया। इसी तरीके से चार सौ के ऊपर की कोई भी संख्या आप ले सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर लेके दिखाते हैं, चार सौ से ऊपर की लिख के देखते हैं, सौ से ऊपर की जैसे कि हम लिखते हैं एक सौ पैंसठ अगर हमें लिखना है तो हम किस तरीके से लिखेंगे, तो सबसे पहले तो आपको सौ सौ पता होना चाहिए, तो सौ का ऐसे लिखते हैं, सी से सौ हो गया आपका, और उसके बाद में क्या है, उसके बाद में आपको लिखना पड़ेगा पचास, पचास यानी कि ये कितना हो गया, पचास लिखा जाता है एल से, तो ये कितना हो गया डेढ़ सौ, और फिर क्या लिखेंगे पंद्रह, पंद्रह के लिए क्या लिखेंगे, ये हो गया दस और ये हो गया पाँच, तो ये लिख गया है आपका एक सौ पैंसठ, यानी कि सौ पचास डेढ़ सौ, उसके बाद में ये एक सौ साठ हो गया और पाँच, तो ये हो गया एक सौ पैंसठ। इस तरह से आप कोई संख्या इसी तरीके से एक और अगर ले लें, जैसे कि ले लेते हैं, क्योंकि अब जाके बदलेगी हमारी चार सौ पर, तो हम जैसे कि तीन दो सौ दो सौ पंद्रह अगर लिखना चाहें तो वो हम कैसे लिखेंगे, तो दो सौ पहले लिखेंगे तो एक सी और दो सी, यानी कि दो बार सी लिखेंगे तो ये कितना हो गया दो सौ, उसके बाद में ये हो गया दस और ये हो गया पाँच, ये कितना हो गया दो सौ पंद्रह। इसी तरीके से तीन सौ के ऊपर की कोई संख्या लिखनी हो, जैसे कि हम लिख लेते हैं तीन सौ पैंतालीस, तीन सौ पैंतालीस कैसे लिखेंगे, तीन बार सी लिखेंगे, उसके बाद में चालीस, जब तक आपको चालीस नहीं पता होगा, चालीस को कैसे लिखते हैं एक्स एल, ये हो गया तीन सौ चालीस और ये हो गया वी तीन सौ पैंतालीस, तो ये लिख गया तीन सौ पैंतालीस। तो उसके बाद में चार सौ के बाद बदलती है, तो चार सौ के ऊपर की कोई संख्या अगर हम ले लें, जैसे कि चार सौ, चार सौ पचपन ही ले लेते हैं, तो चार सौ पचपन को कैसे लिखेंगे, जब तक हमें चार सौ नहीं पता होगा, क्योंकि चार सौ को हम लिखते हैं सी डी से, और पचास को लिखते हैं एल से, और पाँच को लिखते हैं वी से, ये लिख गया देखो चार सौ पचपन। उसके बाद में पाँच सौ पर बदलती है रोमन संख्या, तो पाँच सौ से नौ सौ तक क्या है डी, तो पाँच सौ हम लिख लेते हैं, जैसे पाँच सौ के ऊपर की संख्या जैसे छः सौ, छः सौ पैंसठ अगर हमें लिखना है तो हम किस तरीके से लिखेंगे, तो सबसे पहले हमें पाँच सौ पता होना चाहिए, पाँच सौ को लिखते हैं डी से, और उसके बाद में क्या करेंगे हम, उसके बाद में हमें छः सौ करना है, तो एक ये सी आ गया तो कितना हो गया पाँच सौ, और ये हो गया छः सौ। उसके बाद में हमें पैंसठ लिखना है, तो अब क्या लिख लेंगे हम पचास, पचास क्या हो गया, ये यल हो गया, ये हो गया कितना हो गया, ये हो गया पाँच सौ, सौ, छः सौ, साढ़े छः सौ हो गया। उसके बाद में अब हम क्या लिखेंगे, ये हो गया छः सौ साठ और ये हो गए पाँच, तो ये लिख गया आपका छः सौ पैंसठ। इसी तरीके से आप नौ सौ के ऊपर की कोई भी संख्या यहाँ से सात सौ, आठ सौ, नौ सौ तक चलेगी यही। उसके बाद में कोई भी संख्या आप लिख सकते हैं, जैसे कि आपको लिखना हो आठ सौ पचहत्तर अगर आपको लिखना हो तो आप कैसे लिखेंगे? तो सबसे पहले पाँच सौ पर जाएँगे, क्योंकि यही है, पाँच सौ के लिए डी हो गया। उसके बाद में क्या हम लिखेंगे? तीन बार सी लिखेंगे। ये कितना हो गया? पाँच सौ और तीन सौ, आठ सौ हो गया। अब सत्तर सत्तर के लिए पहले पचास तक जाना पड़ेगा और दो बार क्या लिखना पड़ेगा? एक्स। और उसके बाद में ये हो गया पाँच, ये हो देखो पाँच सौ और तीन सौ, आठ सौ पचास और बीस, सत्तर हो गया, यानी कि आठ सौ सत्तर और पाँच पचहत्तर। तो इस तरीके से लिखेंगे। अब नौ सौ के ऊपर की कोई संख्या लिख लेते हैं, जैसे कि हम नौ सौ नौ सौ पैंतीस अगर हमें लिखना हो, नौ सौ पैंतीस कैसे लिखेंगे? जब तक हमें नौ सौ नहीं पता होगा, यानी कि नौ सौ को लिखते हैं सी एम, और पैंतीस के लिए हमें तीन बार एक्स लिखना पड़ेगा, ये हो गया तीस और ये हो गया पाँच, ये हो गया नौ सौ पैंतीस। इस तरीके से जो है आप एक से लेकर जो है एक हज़ार तक की रोमन संख्याएं क्या है लिख सकते हैं, क्योंकि रोमन संख्या से जो है कभी-कभी एक पेपर में एक क्वेश्चन आ जाता है, वो एक क्वेश्चन आपका एक, दो या तीन नंबर का हो सकता है, तो वो एक नंबर आपसे गलत नहीं होना चाहिए। तो ये था आज का वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thanks for watching.